ठीक है, चरित्र, योजना,
योजना, भाषा शैली,
भाषा शैली,
देश का वातावरण,
देश काल,
वातावरण,
वातावरण,
संवाद योजना,
संवाद योजना, और अगर नाटक हो यहां पे तो एक तत्व बढ़ जाएगा, अभिनेता।
नेता,
अभिनेता,
ये नेता अलग है, वो नेता अलग,
हाँ, ये अभिनेता अलग है।
ये चरित्र को प्रदर्शित करता
अब एक एक करके बताओ कथानक और कथावस्तु क्या होता है और ये क्यों बहुत जरूरी है। कथानक
है। घटना चरित्र और वर्णन का
अगर हम देखें, कथानक सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा है किसी भी रचना का। अगर हम बात करें तो इसमें घटनाओं का, चरित्र का और वर्णनों का एक बेहतर अनुपात होना चाहिए।
कोई ज्यादा ना कोई ज्यादा होना
घटना, चरित्र और वर्णन, मतलब यहां पे तीन चीजें अगर हम देखें, घटना प्लस चरित्र प्लस वर्णन का अनुपात ठीक होना चाहिए, अनुपात ठीक होना चाहिए। इसके अलावा
और भरमार नहीं होनी चाहिए।
अगर हम बात करें तो चरित्रों की बहुत भरमार नहीं होनी चाहिए, गति ठीक होनी चाहिए।
ये प्रति उनके पात्र के आधार
इसके अलावा और क्या है?
संबंध निर्वाह,
संबंध निर्वाह, ये क्या चीज है? मतलब पात्र,
कहीं कोई ज्यादा वो दिखा देता है,
जितने पात्र हों, पात्रों के बीच
संबंध निर्वाह होना बहुत जरूरी है।
के बीच सामंजस्य हो।
आपसी मेल मिला हो, एक दूसरे में जुड़ा हुआ,
सामंजस्य मतलब हर पात्र एक दूसरे को परिपुष्ट करता हो।
जुड़ा हुआ हो एक दूसरे।
इसके अलावा और क्या है इसमें? एक चीज ये भी, जैसे इसमें हम लोगों ने बात किया था संबंध निर्वाह में, संबंध निर्वाह में कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि कुछ कहानियां या कुछ उपन्यास, जैसे आप देखें दिव्या में, जहां यशपाल,
भी
वहां पे आपको दिखाई देगा कि संबंधों के निर्वाह में थोड़ी समस्या आएगी। वहीं जब आप जो प्रेमचंद को देखेंगे तो कुछ आलोचक आरोप लगाते हैं कि जो गांव की कहानी है गोदान में और जो शहर की कहानी है उसमें कहीं ना कहीं संबंध निर्वाह नहीं हो पाया। ठीक है, इसके अलावा और क्या देखा था हम लोगों ने कि यहां पर कथानक में एक चीज और होती है। क्या होता है? एक तो मुख्य कथा होती है,
भावांतर
एक अवान्तर कथा होती है। अवान्तर कथा या प्रासंगिक कथा। अब ये मुख्य कथा क्या होती है भाई? मुख्य कथा का मतलब जो मेन कथा है। जैसे गोदान में अगर आप देखो तो एक गांव की त्रासदी दिखाई गई है, तो वो क्या है? मेन कथा है। अवान्तर कथा क्या है गोदान में? शहर जो दिखाया गया, तो शहर की कथा गांव की कथा को परिपुष्ट करे। ये ना हो कि गांव की कथा अलग चल रही है, शहर की कथा अलग चल रही है। तो ऐसी कहानियां, ऐसा उपन्यास, ऐसा नाटक बड़ा कमजोर माना जाता है। ठीक, इसके अलावा कथानक को लिखने के तीन रूप हैं, मतलब तीन तरीके के कथानक हो सकते हैं। कौन-कौन से? एक, अगर हम यहीं पे इसको ऐसे कर लें तो हम देखते हैं प्रख्यात, और नंबर दो पे उत्पाद्य, उत्पाद्य, और नंबर तीन पे मिश्र। बोलो, रिपीट हो रहा है कि नहीं? प्रख्यात में क्या होता है, उत्पाद में क्या होता है, इसमें क्या होता है? किसी जो प्रसिद्ध कहानी, ऐतिहासिक कहानी,
कहानी हो या कथा हो, उसके आधार पर लिखा जाता है।
ठीक है, और यहां देखो उत्पाद्य मतलब कल्पना, कल्पना के आधार पर, कल्पना के आधार पर जब हम कोई कहानी या कोई रचना जब हम लिखते हैं, अपनी कल्पनाओं से कुछ निकालते हैं, तो वो क्या होता है? उत्पाद्य। और जब हम बात करते हैं मिश्र की, तो इसका मतलब क्या हुआ कि वहां जो प्रसिद्ध कहानी, प्रसिद्ध कहानी प्लस कल्पना,
दोनों का मिश्रण
दोनों का मिश्रण दिखाई देगा।
ठीक है, दोनों का मिश्रण दिखाई देगा। बोलो, यही चीज थी। इसके अलावा और कुछ रह गया है? इसके अलावा हमेशा जो कथा होनी चाहिए वो विश्वसनीय होनी चाहिए और प्रमाणिक होनी चाहिए। अब देखो इसी में एक चीज और ऐड करो, कथा, कथा वस्तु हमेशा विश्वसनीय होनी चाहिए, विश्वसनीय प्लस प्रमाणिक। इसका उदाहरण क्या है? अगर हम बात करें तो गोदान की बात करते हैं तो गोदान की कथा कैसी है? विश्वसनीय है और दूसरा प्रमाणिक है। वहीं हम देवकी नंदन खत्री की बात करते हैं तो उनके कई उपन्यास हैं, कई संग्रह हैं जहां कल्पनाएं भरी पड़ी हैं। उन्हीं का एक उपन्यास आप ये कह सकते हैं चंद्रकांता। चंद्रकांता में अचानक ही कुछ भी हो जाता है, अय्यार आएगा, जादू हो जाएगा, कुछ हो जाएगा। तो देवकी नंदन खत्री के जो रचनाएं हैं वहां आपको ये चीज दिखाई देगी कि जो कथाएं होंगी, कहानियां होंगी, वो कैसी होंगी? अविश्वसनीय हो जाएंगी, अविश्वसनीय होंगी, अविश्वसनीय। कल्पनाएं बहुत ज्यादा होंगी, कल्पनाएं ज्यादा होंगी, अविश्वसनीय होगी। तो ऐसे में देवकी, देवकी नंदन खत्री, इसमें देखें तो चंद्रकांता, चंद्रकांता की है कहानी, ये माना है बड़ी पुरानी। नौगढ़ विजयगढ़ में थी जो तकरार, नौगढ़ का था जो राजकुमार, चंद्रकांता से करता था प्यार। ये तुम लोग के समय की नहीं, बड़ी पुराने, इसमें खूब जादू दिखाई देगा। शिवदत्त जहर पिएगा, सांप कटवाता है, कभी देखना इसको जाके। राज्यों के बीच में संघर्ष होगा, क्रूर सिंह होगा, जादू, अय्यार गायब हो जाएगा। क्योंकि देवकी नंदन खत्री लिख रहे हैं ना, तो काल्पनिक होगा,
कल्पना की जाती है।
कल्पनाएं होंगी। तो यहां पर अच्छी कथा वस्तु क्या है? जो विश्वसनीय हो, प्रमाणिक हो। प्रेमचंद अपनी, अपनी रचना में कहीं पे भी ये नहीं बताते हैं कि ये इस समय की बात है, लेकिन जब प्रेमचंद को हम पढ़ते हैं उनके गोदान को पढ़ते हैं तो उस समय का अवध हमारी आंखों के सामने तैरने लगता है। अवध में ये ये होता था। तो ये प्रेमचंद है।
खाली समय
प्रेमचंद अपने आप को बहुत बेहतर इसलिए कर पाए कि उन्होंने मनोविज्ञान का प्रयोग किया है। पात्रों के बीच से उसके मन के अंदर जो अंतर्द्वंद है उसको उभारा है। अगर आप देखो घीसू और रघु दोनों को देख लो, कफन कहानी जब तुम पढ़ोगे तो एक व्यक्ति के मन में क्या अंतर्द्वंद होता है। बाहर की पीड़ा वो भूल जाता है, उसे खुद भी भूख लगी है, वो पैसा पाया कफन के लिए, लेकिन वो पैसा लेकर गया तो पहला भरपेट खाना खाया। दोनों बोल रहे हैं बीस साल पहले खाए थे साहब, ऐसा खाना, आहा कितनी बढ़िया सुगंध थी। और आज जब वो भरपेट खाना खाते हैं तो उस खाना खाने के बाद फिर एक आदमी उनसे मांगने आता है, उसको भी दान देते हैं। वाह! तो होता क्या है, कहानियों के अंदर से जो भावना निकलती है वो चीज तुमको दिखाई देगी, वो चीज समझना है, ठीक है। तो ये क्या है, कथानक और कथा वस्तु। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। उद्देश्य, उद्देश्य क्या होता है बताओ?
प्रयोजन किसके लिए लिखा जा रहा है,
प्रयोजन क्या है?
क्यों लिखा जा रहा है,
प्रयोजन क्या है? हल्के किस्म का साहित्यकार होगा
अपनी धन संपत्ति
तो वो क्या लिखेगा? वो उसका मामला होगा कि धन प्लस जो प्रतिष्ठा चाहिए उसे, धन प्रतिष्ठा के लिए वो लिखेगा। लेकिन जो अच्छे साहित्यकार होंगे,
तो सामाजिक सामाजिकता और सम्मान के लिए
अच्छे साहित्यकार साहित्य की सामाजिकता को, साहित्य की सामाजिकता को, साहित्य की सामाजिकता को आगे बढ़ाने के लिए कार्य करेंगे कि उसे आगे बढ़ाया जाए, आगे बढ़ाने का प्रयास करेंगे। ओके, साहित्य की सामाजिकता को आगे बढ़ाने का प्रयास करेंगे। और जब ये काम करेंगे, इसके अलावा इनके अंदर और क्या होगा, नैतिक और अपने कुछ विचारधारा को, मतलब ये विचारधारा, विचारधारा, नैतिकता और आदर्श को भी प्रस्तुत करने का प्रयास करेंगे। लेकिन अगर विचारधारा, आदर्श या नैतिकता चिपका हुआ प्रतीत होगा तो क्या वो अच्छा होगा? तो अच्छा नहीं होगा। तो अच्छा नहीं होगा तो जो ऐसे रचनाकार हैं, जैसे ये समस्या आपको दिखाई देगी यशपाल के यहां। यशपाल की बहुत सारी रचनाओं में तुम देखोगे कि विचारधारा चिपकी हुई नजर आती है। जैसे जब तुम दिव्या पढ़ोगे तो दिव्या में देखोगे कि लगता है कि यशपाल खुद मारीश बनकर खड़े हो गए हैं। जब तुम दिव्या उपन्यास पढ़ोगे तो लगेगा कि मारीश नहीं है, मारीश खुद यशपाल है। और बाद में दिव्या यशपाल को ही चुनती, मतलब मारीश को ही चुनती है। कहीं कहीं वो जो पृथु सेन में भी दिखाई देते हैं, जो दिव्या का पहला प्रेम है। तो जहां जहां नायिका ने अपने प्रेमी का चुनाव किया है वहां पर यशपाल ही है। अब ये जो बात है ये अपने आप में खास बात है, लेकिन ये चिपका हुआ प्रतीत होता है कि यशपाल खुद अपनी विचारधारा को लेकर सामने आ रहे हैं। तो ये साहित्य की दृष्टि से बहुत अच्छा नहीं माना जाता। साहित्य की दृष्टि से अच्छा क्या माना जाता है साहब? अच्छा ये माना जाता है कि कोई विचारधारा, कोई नैतिकता, कोई आदर्श दिखे नहीं, घुल मिल जाए। क्या हो जाए? घुल मिल के अपना अस्तित्व समाप्त कर दी और ऐसा लगे कि वो पात्र ही कुछ कह रहा है। ऐसा आपको प्रेमचंद में दिखेगा। प्रेमचंद किसी एक पात्र में आपको नहीं दिखेंगे। क्या कहते हैं प्रेमचंद? मैं अपने पात्रों की परवरिश ऐसे करता हूं जैसे एक पिता करता है। पिता बचपन में बच्चों की जिस तरह से परवरिश करता है वैसे वो बच्चे धीरे धीरे बड़े होते जाते हैं और वो अपने अनुसार आगे बढ़ते हैं। फिर मैं उनको छोड़ देता हूं। क्या करता हूं? छोड़ देता हूं कि वो क्या करेंगे मैं खुद नहीं जानता, मेरे पात्र कैसे बड़े होकर बनेंगे। ये है प्रेमचंद की शक्ति। तो यहां आप देखेंगे कि प्रेमचंद और यशपाल में यही अंतर है कि यशपाल अपनी विचारधारा से चिपके हुए प्रतीत होते हैं, वहीं प्रेमचंद के गोदान में आप देखेंगे तो ये आपको पता ही नहीं चलेगा।
और मोहन राकेश के आषाढ़ के एक दिन में देखेंगे तो एकदम नहीं पता चलेगा। ये खूबसूरती है, ये सौंदर्य है। और साहित्य जब सौंदर्य में होता है तभी वो साहित्य के रूप में है, नहीं? तो ये बात है। तो विचारधारा और नैतिकता को ऐसे प्रस्तुत किया जाए कि वो चिपके हुए प्रतीत न हो। इसके अलावा अभी वर्तमान में क्या चल रहा है? वर्तमान में यह कहा जा रहा है कि अब उद्देश्य को अलग से रखने की बात नहीं हो रही। क्यों? क्योंकि यथार्थ ही सबसे ज्यादा प्रस्तुत किया जा रहा,
हकीकत वास्तविकता को दिखाया जा रहा है।
यथार्थ को ही सबसे ज्यादा प्रस्तुत किया जा रहा है। इसलिए अब कहा जा रहा है कि उद्देश्य की आवश्यकता नहीं, ठीक है। तो यथार्थ को प्रस्तुत किया जा रहा है और यथार्थ को प्रस्तुत करने के दौरान उद्देश्य कहीं ना कहीं उसी में समाहित है। इसीलिए कुछ लोग ये भी कहते हैं, अगर आप देखें तो इस बात को समझाते हैं कि उद्देश्य का टूटना कहते हैं उसे। क्या कहते हैं? उद्देश्य टूट रहा है, उद्देश्य का टूटना, उद्देश्य का टूटना भी मानते हैं। और ये टूटना इस संदर्भ में आप देखें तो यहां पर अब क्या कर रहा है लेखक? यथार्थ की समस्याओं को उभार कर पाठक को लड़ने की शक्ति दे रहा है। मतलब जो समस्याएं हैं, समस्याओं को उभार कर पाठक को लड़ने की प्रेरणा दे रहा है। क्या कर रहा है
लड़ने की प्रेरणा
कि जो विद्रूपताएं हैं, जो विद्रूपताएं हैं उनको सामने रखा जाए, कमियों को, जो समस्याएं हैं, जो कठिनाइयां हैं, उनको हटाया जाए। तो अभी क्या है, उद्देश्य के टूटने की बात चल रही है, कोई अलग से उद्देश्य उस तरीके से नहीं रखा गया। और क्या है, चरित्र योजना, इसके बारे में कुछ लिखा नहीं था अभी, पहले समझ लेंगे। क्या क्लियर है? चरित्र योजना क्या होती है? चरित्र योजना हर रचना में, चाहे उपन्यास हो, चाहे कहानी हो, चाहे नाटक हो, सब में क्या बिना पात्र के कुछ होता है? नहीं होता। पात्र चाहिए। तो पात्रों का अनुपात कैसे होना चाहिए?
तीन के समान
अनुपात बेहतर होना चाहिए, अनुपात ठीक होना चाहिए। और जब अनुपात ठीक होगा तो उससे रचना में शक्ति आएगी, रचना अपने आप बेहतर होती जाएगी।
को भी अच्छा लगा।
लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि पात्रों की संख्या बहुत ज्यादा कर दी जाती है, जिससे क्या होता है, रचना कमजोर दिखाई देती है, रचना बेहतर नहीं दिखाई देती। यदि कोई भी कहानीकार है, रचनाकार है, वो अपनी बात को कहना चाहता है तो उसे कुछ पात्र या चरित्र अपनी रचनाओं में गढ़ने पड़ते हैं, उन्हीं के माध्यम से वो बातें कहता है। और एक पात्र दूसरे पात्र से जब, जब क्रिया प्रतिक्रिया करता है, बातचीत करता है, उससे कहानी आगे बढ़ती है। तो क्या है कि कोई भी रचना है, कोई भी रचना है, उसे आगे बढ़ाने के लिए, कोई भी रचना है उसे आगे बढ़ाने के लिए, बढ़ाने के लिए पात्रों की रचना या पात्रों को गढ़ना पड़ता है, गढ़ना पड़ता है। और इन्हीं पात्रों के, इन्हीं पात्रों के क्रिया प्रतिक्रिया से, क्रिया प्रतिक्रिया से कहानी, उपन्यास या अन्य रचना आगे बढ़ती है। क्यों? यही बात है, ठीक है।
अच्छे लेखक की पहचान क्या है? कि वो अपने पात्र को अच्छा रखे और किसी एक चरित्र में ही अपने आप को प्रक्षेपित न करे। अच्छे लेखक की पहचान क्या है? कि वो किसी एक चरित्र में अपने आप को न रखे। कहानी या रचना में उचित मात्रा में, उचित मात्रा में चरित्र होने चाहिए, होने चाहिए, न ज्यादा न कम। देखो, सबको संभालने नहीं आता चरित्रों को। फणीश्वरनाथ रेणु के यहां मैला आंचल में 250 से ज्यादा चरित्र हैं, उसके बाद भी वो संभाल ले गए। वहीं जयशंकर प्रसाद को देखोगे तो वो स्कंदगुप्त में 25 पात्रों को ही नहीं संभाल पाए। मतलब हर पात्र अपना काम पूरा करके आगे बढ़ जाए। अगर किसी भी पात्र को ज्यादा समय मिला, अवसर मिला, तो दूसरे पात्र को खा जाएगा।
सही खत्म कर दो।
इसीलिए पात्रों का प्रयोग करने से पहले रचनाकार का सामर्थ्यवान होना आवश्यक है। अगर रचनाकार सामर्थ्यशाली नहीं है तो वो पात्रों को संभाल नहीं पाएगा। तो यहां पर यही समस्या है। अब आप देखें और क्या होता है। इसके अलावा लेखक को किसी एक पात्र में अपने आप को नहीं रखना चाहिए।
स्वयं को उसमें नहीं
किसी एक पात्र में नहीं, अलग-अलग पात्रों में सब में रखिए थोड़ा-थोड़ा। किसी एक पात्र में स्वयं को न रखे, अलग-अलग पात्रों में अपने आप को प्रक्षेपित करें, जिससे यह ना पता चले कि यह आदमी यहां पे लेखक खड़ा हो गया। यह समस्या किसके यहां आती है? यशपाल के यहां। वो लगेगा खुद ही खड़े होके अब वो आखिरी में वो बोलते हैं कि, कि जो है आखिरी में अगर आप देखोगे तो वो दिव्या से यही बात बोलते हैं कि तुम मेरे पास आओ। अब मेरे पास आओ तो दिव्या कहती है आश्रय दो आर्य, मतलब हाँ तुम ही जो हो सबसे सही हो। ये नहीं होना चाहिए।
मतलब यहां पर आप देखेंगे कि जो कहीं-कहीं यह समस्या होती है कि यशपाल खुद ही अपना चेहरा बदल के सामने खड़े हो जाते हैं, लेकिन प्रेमचंद के यहां आपको ऐसा नहीं दिखाई देगा। हर पात्र अपने आप में महत्वपूर्ण है, चाहे वो जो भी हो, होरी है, धनिया है, गोबर है,
ये अपना अपना
सब अपने अपने उसमें दिखाई देंगे। ऐसा नहीं लगेगा किसी एक पात्र में ही जो, जो प्रेमचंद आ गए हैं, लेकिन दिव्या में साफ दिखाई देगा कि खुद मारीच के रूप में यशपाल ही खड़े हैं, जिनके सामने कोई अब बोल नहीं पाएगा। ठीक है, इसके अलावा अब आप देखेंगे कि रचना में चरित्रों की भीड़ नहीं होनी चाहिए, जितनी जरूरत है उतना ही हमें चरित्र रखने होंगे। जैसे अगर हम देखें तो प्रसाद के नाटकों में चरित्र बहुत ज्यादा हैं और प्रेमचंद के यहां जब देखोगे तो उनके यहां चरित्रों की उतनी ही संख्या रखी गई है जितनी जरूरत है।
आवश्यकता अनुसार
और अगर आप देखेंगे यशपाल और जो मन्नू भंडारी के यहां भी चरित्रों की संख्या ठीक रखी गई है। मतलब चरित्र की संख्या उचित मात्रा में चरित्र होने चाहिए। अब इसका क्या एग्जाम्पल है, जैसे जयशंकर प्रसाद के यहां चरित्रों की भीड़ है, क्या है, भीड़ है, लेकिन प्रेमचंद के यहां, प्रेमचंद के यहां भीड़ नहीं है, भीड़ नहीं है, आवश्यकता के अनुसार रखा गया। अगर हम यशपाल के यहां भी देखें तो वहां भी अनुपात ठीक है, वहां पर भी अनुपात हमें ठीक दिखाई देता।
तो उनका सारा काम है।
इसके अलावा अच्छे चरित्र की पहचान क्या है? अच्छे चरित्र की पहचान यह है कि वो सहज होना चाहिए, सहज और स्वाभाविक, मतलब नेचुरल। कैसा होना चाहिए? सहज। अगर हम बात करें सहज होना चाहिए प्लस स्वाभाविक होना चाहिए। इसका मतलब क्या है? जैसा है हम तो भाई जैसे हैं वैसे ही रहेंगे। सहज स्वाभाविक चरित्र होना चाहिए, और अगर ऐसा नहीं है तो समस्या ये होगी।
तो अच्छा चरित्र नहीं है।
ठीक है, अगर आप पहले की रचनाओं को देखोगे, जो, जो पारंपरिक रचनाएं हैं, तो वहां जो है जो नायक है और जो खलनायक है, या तो ये अच्छा है या ये बहुत खराब है या बुरा है। लेकिन अभी आप देखेंगे कि अब ऐसा नहीं है, हमारे ही भीतर अच्छाई भी है, बुराई भी है। तो अच्छी रचनाएं वो मानी जाती हैं जहां द्वंद्व होता हो भीतर से, अच्छाई का और वो बुराई का। तो जो पारंपरिक रचनाएं थीं वहां पर जो नायक होगा वो अच्छा ही होगा और जो खलनायक होगा वो खराब ही होगा। और आखिरी में अगर, अगर लेखक का बहुत मन कर रहा है तो वो खलनायक का हृदय परिवर्तन कर देगा कि भाई उसको अचानक ये लगा कि नहीं ये सब अच्छा नहीं है, जैसा आपने देखा था एक टोकरी भर मिट्टी में। हाँ, जो जमींदार था वो विधवा के साथ शोषण करना चाहता था, अचानक उसका हृदय बदल गया, उसको अपनी गलती का पश्चाताप हुआ। ठीक है, तो यहां पर आप देखेंगे, लेकिन इसमें बहुत मजा नहीं। अच्छी रचना क्या है? जिसमें अच्छाई और बुराई का संघर्ष हो, और संघर्ष होगा तो अंतर्द्वंद होगा, और जब आंतरिक द्वंद होगा तो रचनाएं बहुत अच्छी बनेंगी। कैसे बनेगी? आंतरिक द्वंद होना चाहिए, आंतरिक द्वंद होना चाहिए। अगर आंतरिक द्वंद नहीं है तो वो रचना बहुत मजेदार नहीं है, उसमें बहुत चीजें मिस हो रही हैं, सहज नहीं है। ऐसे कोई कहे हम केवल अच्छे हैं, अरे केवल अच्छे आप कैसे हो सकते हैं भाई? आप अच्छे और बुरे दोनों हैं। यहां एक दर्शन आता है, स्याद अस्ति च, शायद है, स्याद नास्ति च, शायद नहीं है। तो आप केवल अच्छे नहीं हो सकते, आप अच्छे और बुरे दोनों हैं। और जब इन दोनों प्रवृत्तियों का संघर्ष होगा तो इसी को ही कहेंगे आंतरिक द्वंद्व। और आज हर व्यक्ति के अंदर यही आंतरिक द्वंद्व हो रहा है। जिन रचनाओं में आंतरिक द्वंद्व को अच्छे तरीके से दर्शाया गया है वो चरित्र, वो रचना काफी अच्छी मानी जाती है। ठीक है, और आप देखेंगे ये परंपरा आपको प्रेमचंद के यहां बहुत अच्छे तरीके से दिखाई देगी। और आगे चल के जयशंकर प्रसाद ने भी इसमें बहुत काम किया है। उन्होंने भी अपने चरित्रों के आंतरिक द्वंद्व को खूब दर्शाया है। अगर आप देखेंगे जो पुरस्कार उनकी कहानी है, उसमें नायिका के अंदर कितना आंतरिक द्वंद्व होता है। अपने प्रेमी के बारे में वो जानती है कि उसका प्रेमी विद्रोही है, उसने देश के साथ गलत किया है, तो वो सरकार को सूचना भेजती है। प्रेम बहुत करती है, लेकिन उसके बाद भी सूचना भेजती है। मैंने आपको बताया था कि जो प्रसाद की नायिका है वो बहुत अद्भुत नायिका है, वो हल्की नायिका नहीं है, वो किसी भी प्रकार का त्याग कर सकती है,
नारी चरित्र को ज़्यादा बड़े
कोई भी हो वो हर, हर तरह का त्याग कर सकती है। जहां पे प्रेम की बात होगी तो युद्ध की बात करेगी, नहीं मैं युद्ध में जाऊंगी। लेकिन अगर आप देखेंगे जब उसके आंतरिक द्वंद्व को प्रेमचंद दिखाते हैं या जयशंकर प्रसाद दिखाते हैं, तो जयशंकर प्रसाद जब आंतरिक द्वंद्व को दिखाएंगे तो वो ये दिखाएंगे कि अब वो ये बात सरकार को कैसे बताए, फिर भी उसके भीतर द्वंद्व चलता है और बाद में वो अपने द्वंद्व से जीतती है और वो सरकार को सूचना भेजती है कि मेरा प्रेमी यहां है और यही राष्ट्र का द्रोही है, और सरकार उसको पकड़ लेती है और फांसी चढ़ाती है। और उसके बाद सरकार कहती है कि तुम्हें पुरस्कार मिलेगा, तो अपने लिए भी वो प्राणदंड मांगती है कि मुझे भी प्राणदंड दो। अब इस तरीके का त्याग करने की क्षमता सब में नहीं होती, ठीक है। तो यहां अच्छे चरित्र वो माने जाते हैं जिनके भीतर आंतरिक द्वंद्व हो, जो अच्छाई केवल अच्छाई अच्छाई नहीं है, अच्छाई और जो बुराई के पिंड हैं और उनके बीच संघर्ष होता, ठीक है। इसके अलावा अगर हम बात करें अच्छी चरित्र योजना में हर चरित्र का महत्व बराबर नहीं होता। मतलब अगर हम बात करें तो अच्छी चरित्र योजना में, अच्छी चरित्र योजना में हर चरित्र का महत्व बराबर नहीं होता। इसका मतलब समझ पा रहे हो? बराबर नहीं होता मतलब जो महत्व होरी का है, क्या ऐसा ही महत्व उसके पुत्र का भी होगा, गोबर का? नहीं। चरित्र योजना में जो जिस प्रकार का है उसको उतना ही महत्व मिलेगा। अच्छी रचनाओं में यह देखा गया, ठीक है। तो इस दृष्टि से अगर हम देखें तो दो प्रकार के चरित्र माने जाते हैं, एक तो सहभागी चरित्र और दूसरा प्रेक्षक चरित्र। पहला, दो प्रकार के चरित्र होते हैं, सहभागी और प्रेक्षक चरित्र, सहभागी चरित्र और प्रेक्षक चरित्र, ये दो प्रकार की व्यवस्थाएं आपको दिखाई देंगे। अगर आप देखें तो इन दोनों का सही अनुपात होना चाहिए, जो सहभागी चरित्र हैं और जो प्रेक्षक चरित्र हैं। अभी बता रहा हूं कि यहां पर अगर आप देखें तो कुछ ऐसे चरित्र होते हैं जो मिल के साथ में चलते हैं, वो क्या हो गए? सहभागी चरित्र हो गए। क्या हो गए? सहभागी चरित्र हो गए। और जो केवल दोनों के बीच में आकर कोई बात कहते हैं वो प्रेक्षक चरित्र हो गए। इन दोनों का सही महत्व हो तो रचना में बिखराव नहीं होता। मतलब अगर इन दोनों को, इन दोनों को सही रखा जाए, सही रखा जाए तो रचना में बिखराव नहीं होता, बिखराव नहीं होता। लेकिन अगर इसमें अनुपात सही नहीं रखा गया तो रचना में बिखराव आने लगेगा, रचना इधर उधर भागने लगेगी। ठीक है, अगर हम देखें कि मैला आंचल में 250 से ज्यादा चरित्र हैं, लगभग 256 चरित्र हैं मैला आंचल में, उसके बाद भी मैला आंचल में बिखराव नहीं है। ठीक है, और अगर हम बात करें जो प्रसाद को, तो उनके यहां इतने ज्यादा चरित्र नहीं है, लेकिन उसके बाद भी बिखराव दिखाई देता है। अगर हम यहां पे बात करें मैला आंचल की, तो मैला आंचल में 250 से अधिक चरित्र हैं, लेकिन बिखराव नहीं है, क्योंकि वो संभाल ले गए हैं। लेकिन अगर हम जयशंकर प्रसाद की बात करते हैं तो स्कंद गुप्त में हम देखें चरित्र केवल 25 हैं, 25, उसके बाद भी बिखराव दिखाई देता। क्या दिखाई देता है? बिखराव दिखाई देता है। लगता है कि जो चरित्र योजना है वो ठीक नहीं है।
ठीक है, क्यों? क्योंकि गौण चरित्र जो हैं उनको ज्यादा महत्व मिल गया है। ये जो 25 चरित्र हैं इसमें गौण चरित्र होते हैं एक, जो थोड़े समय के लिए आते हैं, और एक मुख्य चरित्र होता है। क्या होता है? एक मुख्य, एक गौण। तो ये जो छोटे चरित्र हैं इनको महत्व ज्यादा मिल गया, महत्व ज्यादा मिल गया, और ज्यादा मिलने से रचना इधर उधर भागने लगती है, उसका बिखराव होने लगता है, और ये बिखराव सही नहीं माना जाता साहित्य की दृष्टि से। ठीक है, और क्या होता है? इतनी बात। अच्छे चरित्र की सबसे बड़ी पहचान यह है कि उसके केवल बाहरी, केवल बाहरी पक्ष को व्यक्त न किया जाए, बाहरी पक्ष के अलावा आंतरिक द्वंद्व को, आंतरिक द्वंद्व को भी प्रस्तुत किया जाए। अगर आंतरिक द्वंद्व को प्रस्तुत नहीं किया जा रहा है तो फिर समस्या है। आंतरिक द्वंद्व क्यों? क्योंकि मन के भीतर कई सारी भावनाएं चलती हैं, उनको लेखक को स्पष्ट रूप से दिखाना चाहिए। तो मनोविज्ञान का प्रयोग होना चाहिए। किसका प्रयोग होना चाहिए? आंतरिक द्वंद्व का मतलब मनोविज्ञान का प्रयोग होना चाहिए। और मनोविज्ञान का प्रयोग आप देखेंगे तो प्रेमचंद के यहां आपको बहुत बेहतर दिखाई देगा। मनोविज्ञान का प्रयोग प्रेमचंद के यहां बहुत बेहतर दिखाई देगा। और इसीलिए जितना मनोविज्ञान का प्रयोग करोगे उतना ही चरित्र सजीव हो जाएगा। यह लगेगा एकदम सच यही है, क्योंकि अगर मैं आपसे कहता हूं कि ऐसा हुआ था, मेरे भीतर ऐसा आया था, तो आप भी लगभग वही सोचते हो। एक जैसी परिस्थितियां होंगी तो जिस तरह के दर्द की अनुभूति मुझे हो रही है वैसे ही अनुभूति आपको भी होगी। जैसे अगर किसी का प्रेम में दिल टूटा हो और मान लो कि मैंने भी किसी दिल टूटने की बात बताई, तो जो अनुभूति होगी वो समान होगी, वो तुम समझ पाओगे। इसीलिए प्रेम बहुत ज्यादा समझ पाता था नहीं, क्योंकि जब दिल टूटने की बात आती है तो उसकी यहां आवाज एकदम बदल जाती है, चेहरे की मुस्कान एकदम अलग हो जाती है। तो यहाँ हम देखें कि अनुभूति, जब हम मनोविज्ञान का प्रयोग करते हैं तो चरित्र सजीव हो उठते हैं, लगता है कि वो खुद आकर अपनी बात बता रहे हों, है ना। तो ये सारी चीज। इसके अलावा अगर आप देखेंगे मोहन राकेश के यहां जो उनका एक नाटक है आषाढ़ का एक दिन, तो उसमें आपको एकदम मजा आ जाएगा। जब आप पढ़ेंगे मोहन राकेश, तो मोहन राकेश के मोहन राकेश के आषाढ़ के एक दिन में आप देखेंगे,
ये वाला पढ़ना पड़ेगा।
हाँ पढ़ना है इसे, आषाढ़ के एक दिन में मनोविज्ञान कितना सूक्ष्म वर्णन हुआ है कि हर नायक के अंदर क्या चल रहा है,
और नायक उसका पात्र अच्छा
नायिका, नायक, किसके मन में किस तरह का द्वंद्व चल रहा है, वो एकदम उभर के सामने आएगा। जब मल्लिका कहेगी देखो मैं कितनी भीग गई, पूरी की पूरी भीग गई, मतलब अब उसमें और भी भावना है कुछ। फिर वो उसका जो पत्र आता है तो वो देखती है तो कहती है किससे उसने छुआ होगा, ऐसे किया होगा, दांतों से छीला होगा। अब मन की वो भावनाएं सामने आएंगी। तो मोहन राकेश के यहां मनोविज्ञान आपको चरम अवस्था में दिखाई देगा, ठीक है। और ये खास बात है। इसके अलावा अगर हम देखें तो चार प्रकार के चरित्र वर्णन की शैलियां मानी गई हैं। चरित्र वर्णन की कितनी शैलियां मानी गई हैं बंधु? चरित्र वर्णन की चार शैलियां मानी गई हैं। चार शैलियां हैं। एक तो रचना में वो चरित्र अपने आप ही अपना परिचय दे, इसमें बहुत आम तौर पे रचनाओं में चारों शैलियों का प्रयोग होता है, ठीक। कौन कौन सी शैली है वो मैं आपको बताता हूं कि पहला तो जो चरित्र है वो अपनी विशेषता खुद बताए। चरित्र, चरित्र अपनी विशेषताएं, विशेषताएं खुद बताए। मुझे लगता है यह बहुत अच्छा तरीका नहीं है। जैसे मान लीजिए कि मुझे ही बताना पड़े कि मैं दिल्ली विश्वविद्यालय में इतने वर्ष पढ़ाया, ये किया वो किया, मेरी यहां से पीएचडी हुई, या मैं ये काम कर रहा हूं, मेरे इतने शोध पत्र आए, ये इससे मजा नहीं है। क्या मजा है इसमें? खुद का परिचय देने में मजा नहीं है। वो परिचय आप दो, तो वो ज्यादा अच्छा है। इसके अलावा दूसरा क्या है, इसमें हम देखें कि एक चरित्र दूसरे चरित्र की विशेषता बताता है। मतलब एक चरित्र, नंबर दो पे क्या है, एक चरित्र, एक चरित्र दूसरे चरित्र की विशेषता बताता है। मतलब जैसे आपने इनकी विशेषता बताई कि ये मेरे मित्र हैं, इन्हें ये पसंद है, इन्हें ये पसंद है, ये यहां ये जाना पसंद करते हैं, इनके ये, ये जो तरीके हैं ये भी मुझे अच्छे लगते हैं। मतलब आप इनकी विशेषता बताएं और ये आपकी विशेषता बताएं, ये फिर भी ठीक है। इससे ये जो पहली बात है कि चरित्र खुद से अपनी बड़ाई करे, अपने मुंह से बड़ाई करने में मजा नहीं आता। इसीलिए जो हमसे कभी कोई बच्चा पूछता है कि सर आपने क्या किया है, तो मुझे बड़ा हास्यास्पद लगता है, लेकिन फिर भी मैं सोचता हूं कि ये पूछ रहा है, लेकिन मजा नहीं आता, कोई दूसरा बताए। ये तरीका फिर भी ठीक है कि एक चरित्र दूसरे चरित्र की विशेषता बताए, फिर दूसरा चरित्र उसकी विशेषता बताए। फिर इसके बाद अगर हम बात करें तीसरे स्तर पे क्या आता है, लेखक स्वयं चरित्रों की विशेषता बताए। लेखक स्वयं चरित्रों की विशेषता बताए, लेखक स्वयं चरित्रों की विशेषता बताए, ठीक है। इसके अलावा आखिरी में क्या है, ऐसी स्थितियां, ऐसी स्थितियां उत्पन्न की जाएं, ऐसी स्थितियां या ऐसी घटनाएं उत्पन्न की जाएं, ऐसी स्थितियां या ऐसी घटनाएं उत्पन्न की जाएं जहां चरित्र को रोककर, जहां चरित्र की क्रिया और प्रतिक्रिया के माध्यम से बात रखी जाए। मतलब ऐसी स्थितियां उत्पन्न हों, ऐसी घटनाएं हों जहां एक चरित्र और दूसरे चरित्र के बीच में जो क्रिया प्रतिक्रिया हो, उसके बाद बातें सामने आए। तो मतलब यहां आपको यह समझना होगा कि चार शैलियां हैं चरित्र के वर्णन की। पहली शैली में आपने देखा कि अपनी विशेषता खुद बताएगा चरित्र, दूसरे में एक चरित्र दूसरे की विशेषता, तीसरे में लेखक स्वयं, चौथे में ऐसी स्थितियां, ऐसी कंडीशन बना दी जाए जहां उसका चरित्र अपने में उभर के सामने आ जाए और उसके बाद कहानी आगे बढ़े। क्या क्लियर है? भाषा शैली पे आते हैं। अगला पॉइंट क्या है? भाषा शैली। अब इसमें भाषा शैली में क्या आता है कि लेखक ने कौन सी भाषा का प्रयोग किया है, लेखक ने कौन सी भाषा का प्रयोग किया है, कौन सी भाषा का प्रयोग, शब्दावली कैसी है, कैसी है, है ना। आमतौर पे जैसा माहौल होता है वैसी भाषा रखी जाती है। अगर आप देखोगे दिव्या प्लस स्कंदगुप्त, इन दोनों में अगर आप देखें तो इतिहास, इतिहास का आधार लेकर कथा वस्तु तैयार की गई है, है ना। तो यहां पर पात्र अगर आज की भाषा की शब्दावली रखी जाएगी तो क्या मजा आएगा। हम बात कर रहे हैं स्कंदगुप्त के समय के, स्कंदगुप्त बड़ा योद्धा था, तो भाषा कैसी होनी चाहिए? गुप्तों के समय जो भाषा होनी चाहिए थी वही होनी चाहिए। समय के अनुकूल वातावरण माहौल बनाना पड़ेगा। तो यहां पर भाषा कैसी होगी? संस्कृत निष्ठ होगी।
कैसी होगी? संस्कृत निष्ठ, और ये अच्छी मानी जाएगी। जब आप इतिहास के किसी कथा को, कहानी को आधार बनाकर ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य में लिखते हो तो आपको उसी अनुसार भाषा रखनी पड़ेगी। इसके अलावा अगर हम बात करें महाभोज की, गोदान की, तो यहां पर आप देखेंगे आम हिंदुस्तानी की जो भाषा है वो रखी जाएगी। आम हिंदुस्तानी भाषा, आम हिंदुस्तानी भाषा रखी जाएगी जो आज की भाषा होगी। इसके अलावा अगर हम बात करें मैला आंचल की, तो मैला आंचल में अगर आप देखें तो ग्रामीण जीवन, तो ग्रामीण जीवन में जो लोगों की भाषा है वो जिस अंचल का उपन्यास है, जिस क्षेत्र का उपन्यास है, अगर वो बिहार की पृष्ठभूमि पे लिखा गया है तो क्या हम वहां पर जो बंगाल की भाषा डालेंगे तो अच्छा लगेगा क्या? तो हमको कौन सी भाषा डालनी पड़ेगी? बिहार की रीजनल लैंग्वेज को डालना पड़ेगा। इसीलिए आप देखेंगे यहां आपको आएगा अमिया की बगिया में सोए। तो जो भाषा का एक देशज शब्द है, जो देशीपन की जो मिठास है, वो आपको मैला आंचल में मिलेगी। और इसमें आप देखेंगे कि दो सौ छप्पन चरित्र हैं और सबका पात्र एकदम जो है, सब अपनी अपनी बात आके कह के आगे बढ़ जाएंगे। तो फणीश्वर नाथ रेणु ने एक जबरदस्त काम किया है मैला आंचल में। आप भले ना बिहार के हो, लेकिन जब आप ये रचना पढ़ोगे तो आप आनंद से भरपूर हो जाओगे। कमेंट भी है कि जब देश को आजाद कराया गया तो क्या-क्या सपने देखे गए थे, आज क्या-क्या पूरे हो रहे हैं। तो अच्छा रचनाकार यह भी होता है कि जो समाज की विद्रुपताएं हैं, जो समस्याएं हैं, उन समस्याओं को सामने प्रस्तुत करे। अगर वो प्रस्तुत नहीं कर पा रहा है तो अपने आप में ये बड़ा वो माना जाएगा कि साहित्य में वो अच्छा योगदान नहीं दे रही।
तो इसको आपको समझना पड़ेगा। और क्या है इसके अलावा, मुहावरे, लोकोक्तियों का प्रयोग क्या रचना में हो रहा है कि नहीं हो रहा। भाषा शैली में ही वो सब आता है कि मुहावरे, मुहावरे, लोकोक्तियां, लोकोक्ति, लोकोक्तियां, लो लोकोक्ति, ठीक है, मुहावरे, लोकोक्ति, इनका जो प्रयोग है अगर आप देखें तो इनका भी इस्तेमाल बहुत बेहतर होना चाहिए। मुहावरे, लोकोक्ति, एक अच्छा सामंजस्य होना चाहिए इसमें।
रोटी का
जो कहावतें होती हैं उन्हीं को लोकोक्ति कहते हैं।
तो सर आम के दाम रोटली के दाम ये कहावत मतलब
हाँ, ये जो मुहावरे और लोकोक्ति का प्रयोग रचनाओं की प्रभावशीलता को बढ़ा देता है, लेकिन अगर इसका ज्यादा प्रयोग हो जाता है तो रचना कमजोर होने लगती है। इसलिए इसका सधा हुआ प्रयोग होना चाहिए। कैसा? सधा हुआ प्रयोग,
पढ़ने वाला समझ भी नहीं सकते क्या है।
सधा हुआ प्रयोग होना चाहिए। जैसे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में भारतीय विद्रोहियों ने अंग्रेजों के दांत खट्टे कर दिए या उनकी ईंट से ईंट बजा दी।
मुहावरा हो
हाँ, तो जहां पर हम इस्तेमाल करें जिससे रचना का प्रभाव बढ़ जाए, उसकी क्षमता और बढ़ने लग जाए। ठीक है, इसके अलावा और क्या है, जो प्रतीक, बिंब और उपमान का एक बेहतर प्रयोग होना चाहिए। और क्या है, अगर हम बात करें भाषा शैली में तो प्रतीक का प्रयोग, बिंब का प्रयोग और उपमान का प्रयोग,
उपमान
जिससे उपमा दी जाए।
मतलब जैसे उनको राष्ट्रपिता की बोलते थे
उपमान यहाँ पर हर रचना में अगर आप देखेंगे तो बिंब कि जैसे अगर कोई ऐसी चीज आए कि आपके सामने उसका चित्र बनने लगे, बिंब बनने लगे। जो प्रतीक क्या होता है कि किसी चीज को छिपा के प्रस्तुत करने की भी शैली हो, तो प्रतीकों का प्रयोग, बिंब का प्रयोग, उपमान का प्रयोग, तो आप देखेंगे इसका प्रयोग जब भी किया जाता है
उसको रूप दे देना किसी
तो रचना की क्षमता बढ़ जाती है। क्या होता है इससे? रचना की क्षमता में वृद्धि होती है। क्षमता में वृद्धि मतलब अगर हम इसका प्रयोग कर रहे हैं जो प्रतीकों का या जो बिंबों का, उपमान का, हम उपमा देके कोई बात समझा पा रहे हैं। जैसे भगवान राम के पैर कमल के समान हैं, ये क्या है? उपमा।
जैसे किसी का नाम दीपक है, सामने दीपक रख दिया जाए।
हाँ, तो यहाँ पर जैसे हम कहते हैं नील कमल है वो,
हाँ।
तो इस तरह का जब हम यूज करते हैं तो साहित्य में आप देखोगे उससे क्षमता बढ़ जाती है। और क्या है इसके अलावा? व्यंग का प्रयोग किया जाए, मतलब समाज की विकृतियों पर, समाज की विकृतियों पर व्यंग किया जाए, यह भी होना चाहिए। जैसे आप देखेंगे तो ईदगाह में भी आपको दिखाई देगा। ईदगाह में कल याद करो क्या देखा था, मामू की तनख्वाह ज्यादा नहीं है, लेकिन वो घर पचास रुपया महीना भेजते हैं। उनकी तनख्वाह कितनी है? बीस रुपया, लेकिन भेजते कितने हैं? पचास रुपया। अगर इसको वो नहीं बताते प्रेमचंद तो उनका कुछ बिगड़ता नहीं, लेकिन उन्होंने समाज की विकृतियों पर व्यंग किया, भ्रष्टाचार पर व्यंग किया। फिर यह भी बताया कि हराम का पैसा जो होता है उसी में खर्च हो जाता है, घर में आग लग गई, कुछ नहीं बचा मामू के पास। मामू पेड़ के नीचे कई दिन तक सोते रहे। फिर मामू ने जो है
सौ रुपये
जो सवा सौ रुपए इकट्ठा करके, कुछ पैसे इकट्ठा करके मामू ने फिर से नई व्यवस्था जो बनाई।
तो समाज की विकृतियों पर व्यंग भी आपको दिखाई देगा। अच्छी रचना अब तुम खुद छांट सकते हो। जब भी कोई रचना पढ़ोगे तो इन आधारों पे जब देखोगे तो तुम्हें समझ में आएगा कि क्या इसमें यह बात है या नहीं। ठीक है, इसके अलावा कभी-कभी मौन की भाषा रखनी पड़ती है। कौन सी भाषा भाई? मौन। और मौन की भाषा बड़ी कारगर होती है। दुनिया में मौन से बड़ी कोई भी शक्ति नहीं है। गांधी जी मौन व्रत रहते थे। मौन, मौन व्रत और एकदम चुप। एक चुप्पी सौ सुनार के बराबर है। हाँ, चुप्पी मतलब मौन की भाषा। जो काम मौन कर सकता है वो काम हजारों शब्द भी नहीं कर सकते। हजारों शब्द मिलकर भी एक मौन की बराबरी नहीं कर सकते। और आप देखेंगे कि नाटकों में यह संख्या आपको मौन की ज्यादा दिखाई देगी, लेकिन उपन्यासों में, कहानियों में भी मौन का प्रयोग किया गया है। ठीक है, तो मौन की भाषा बड़ी शक्तिशाली है। जो काम बोलने से नहीं होते वो चुप होने से हो जाते हैं। नहीं, कुछ लोग बोलते कुछ नहीं हैं, करते सब कुछ हैं, लेकिन वो उनकी चुप्पी ही इतनी लोगों को सताने लगती है कि वो पूछते हैं कि भैया क्या बात है,
दूसरे लोग
बता दो क्या बात है। दूसरे व्यक्ति घबराने लगते हैं कि ये चुप इतना क्यों है, आखिर क्या है दिल में जो छुपा रखे हो, जो तुम बता नहीं पाते हो, क्यों चुप हो, क्यों मौन हो, क्यों चुप साध रहा बलवाना। नहीं, तो मौन की शक्ति बड़ी शक्ति मानी जाती है। जो सब कोई मिलके नहीं कर सकते वो लोग चुप होकर कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो कई लेखक ध्वनि योजना या नाद योजना का प्रयोग करते हैं। ध्वनि क्या होती है? आवाज, छन छन बाजे पायल, जो छन छन टन टन मन मन, ये जो ध्वनियात्मक आवाज होती है इसका भी प्रयोग किया जाता है। ध्वनि, ध्वनि योजना, ध्वनि योजना, इसका मतलब नाद योजना भी इसको कहते हैं। नाद,
हाँ, हाँ,
नाद मतलब क्या होता है? नाद,
हाँ,
हाँ नाद, ध्वनि योजना, इसका भी प्रयोग रचनाओं में किया जाता है। जब इसका प्रयोग होता है तो एकदम अचानक से छन छन करने लगता है, झनकृति आ जाती है रचना में। और आप देखेंगे कि इसके माध्यम से, झनकार के माध्यम से अर्थ को प्रस्तुत किया जाता है। और आप देखेंगे कि इसका प्रयोग जब भी होता है रचना में तो उस रचना की आयु बढ़ जाती है और उसकी प्रभाव क्षमता भी बढ़ जाती है। मतलब इसके प्रयोग से रचना की आयु, रचना की आयु और उसकी क्षमता दोनों में बढ़ोतरी हो जाती है। जितना आपने ध्वनि योजना, नाद योजना का प्रयोग किया, जैसे मान लीजिए कि कोई नायक किसी नायिका से मिला, नायिका आई और नायिका के आने के बाद जब वो चल रही है तो उसके पैरों में क्या है, तो वो क्या करेगी? छन छन। इससे क्या प्रभाव पैदा हुआ? मजा आ गया, आनंद आ गया। ये क्या है, जिसका जहां इस्तेमाल हो उसका हमें करना है। इसके अलावा सूत्र वाक्यों का प्रयोग करना चाहिए। सूत्र वाक्य मतलब कुछ ऐसी बात जो बहुत छोटे में बहुत सटीक हो।
कम शब्दों में बड़ा विस्तार है।
जैसे अगर हम बात कहें, देखन में छोटन लगत घाव करत गंभीर, सतसैया के दोहरे जेवनावक की तीर। तो सूत्र वाक्यों का प्रयोग होना चाहिए। सूत्र वाक्यों का प्रयोग, सूत्र वाक्यों का प्रयोग होना चाहिए। छोटे किंतु सटीक बातें की जाएं। ठीक है, अगर हम बात करें तो प्रेमचंद एक जगह कहते हैं कि बूढ़ों के लिए अतीत का सुख और वर्तमान का दुख। बूढ़े जो लोग हैं, जो बूढ़े लोग हैं, ठीक है, जो बूढ़े लोग हैं उनके लिए अतीत का सुख, अतीत का सुख और, और वर्तमान का दुख, वर्तमान का दुख तथा भविष्य के सत्यानाश से बढ़कर कोई विषय नहीं होता, कोई विषय नहीं होता। इसका मतलब क्या हुआ? जो बूढ़े लोग होते हैं वो कहते हैं हमारा अतीत बहुत अच्छा था, हमारे समय तो ये होता था, आज देखिए ये सब जितने लोग हैं सब के सब जो हैं इनका कुछ नहीं होने वाला। और जो भविष्य है उसके सत्यानाश की बात करेंगे। आने वाला समय ऐसा आएगा कि कोई नहीं बचेगा, सबका सत्यानाश हो जाएगा। तो ये क्या कहते हैं, ये अपने आप उस चीज को प्रस्तुत करते हैं कि जो हमारा भूत था वो बहुत अच्छा था, जो हमारा वर्तमान है वो बहुत खराब है, और जो हमारा भविष्य है उसमें तो कुछ नहीं बचेगा। तो ये चीज आपको साफ-साफ दिखाई देगी। एक जगह आचार्य रामचंद्र शुक्ल लिखते हैं, बैर क्रोध का अचार है या मुरब्बा है। बैर, बैर क्रोध का अचार है या मुरब्बा है। जब बैर आ जाएगा तो क्रोध अपने आप होगा, जैसे ही शत्रुता होगी तो क्रोध आ जाएगा। तो बोलते हैं कि बैर क्रोध का अचार है। क्या है? अचार। जैसे ही अचार चाटोगी क्रोध आ जाएगा। ये सब क्या है? सूत्र वाक्य है। ठीक है। फिर क्या है? संवाद योजना। इतनी बात समझ में आ गई? पेज क्या हो गया? अच्छा, इत-,
नहीं, ये यहाँ से नहीं है, इसका कुछ और हुआ है। मार्क, मार्क, मार्क देखिए, मार्क।
हम्म?
अभी एक बार लिख के दीजिए।
हम्म, ठीक। अब किससे बात करनी है? संवाद योजना पे। संवाद योजना, संवाद योजना, डायलॉग। अगर आप देखोगे तो चाहे कोई उपन्यास हो, कहानी हो, नाटक हो, तो जब उनके बीच में सीधी बातचीत होती है तो उनकी प्रभाव क्षमता बढ़ जाती है, क्योंकि सीधे वो चरित्र आपस में एक दूसरे से मिलते हैं, रूबरू होते हैं, और लेखक के माध्यम से परोक्ष रूप से वो चरित्र को नहीं जानते। ठीक है, यदि लेखक खुद बीच में आ जाए तो अगर आप देखेंगे तो यह शैली बहुत ज्यादा अच्छी नहीं मानी जाती। मतलब लेखक के द्वारा जो चरित्रों का जो प्रदर्शन है वो नहीं होना चाहिए। कैसे होना चाहिए? नाटक, उपन्यास, कहानी, इसमें जो भी चरित्र हैं वो आपस में सीधे बात करें तो वो अच्छा डायलॉग वहां माना जाएगा। मतलब सीधी बातचीत होनी चाहिए। कैसी बातचीत होनी चाहिए? सीधी बातचीत होनी चाहिए, सीधी बातचीत होनी चाहिए। अगर सीधी बातचीत नहीं हो रही है
घुमा फिरा के हो रही तो हम
तो फिर आप देखेंगे कि यहां पर समस्या है। या यदि लेखक बीच में आकर खड़ा हो जाए और यह बताए कि इस चरित्र ने यह कहा, इस चरित्र ने यह कहा, तो वो भी रचना अच्छी नहीं है। मान लीजिए कि जो होरी है और वो धनिया है, उन दोनों को आपस में बात करनी है, लेकिन वो दोनों आपस में बात नहीं कर पा रहे हैं। अब बीच में कोई अन्य चरित्र आके उन दोनों की बात कराए तो क्या अच्छी शैली है? तो इस शैली को अच्छा नहीं माना जाता। इसके अलावा अगर हम बात करें, अच्छी संवाद योजना वो है जो छोटे-छोटे, कसे हुए, चुस्त और गतिशील हो। कैसे? छोटे-छोटे, छोटे छोटे शब्द होने चाहिए। इसके अलावा उसमें जो गतिशीलता होनी चाहिए और चुस्त होने चाहिए। ये सारी चीजें आपको जब आप प्रेमचंद को पढ़ेंगे तो वहाँ खूब दिखाई देगा। छोटे छोटे कसे हुए चुस्त और गतिशील शब्दों का प्रयोग होता है। जो गतिशीलता इसलिए जरूरी है क्योंकि उससे एक से दूसरी बात, दूसरी से तीसरी बात, तीसरी से चौथी बात, आगे कहानी बढ़ती रहती है। अगर रुक गई बीच में कहानी कहीं तो फिर वो खराब माना जाता है साहित्य की दृष्टि से।
कहानी का कितना का
यदि संवाद लंबे हों तो पाठक उबने लगेगा। क्या होगा?
अपने को ऊपर में क्या है वो चीज़ और चल रहा है।
उबने लगेगा कि ये क्या चल रहा है, एक ही बात बता रहा, लंबी लंबी बातें। जैसे होरी कहता है कि मर्द साठा में ही पठा होता है, जब साठ साल का होता है तभी पट्ठा होता है।
बिल्कुल गलत है।
लेकिन कहता तो गलत है, लेकिन वो होरी होरी जब ये बात बोलता है तो इस बात को धनिया फिर इसका आप देखेंगे कि इसका जवाब देती है, कहा हाँ इसीलिए दूध नहीं पाते हो ना, इसीलिए आते दूध नहीं पाए। गाय की तलाश और गाय को आप देखेंगे कि उसको पालने के लिए कितने उपक्रम करने पड़ते हैं,
महीने
कितनी मेहनत करनी पड़ती है, कितना त्याग करना पड़ता है,
पड़ता जो नहीं
ये सारी चीजें आती हैं। इसके अलावा आप देखेंगे कि संवाद अगर लंबे हैं तो पाठक ऊबने लगता है, इसलिए छोटे और चुस्त संवाद अच्छे माने जाते हैं। इसीलिए यदि दो चरित्र आपस में बात कर रहे हैं, ठीक है, एक चरित्र दूसरे चरित्र से बात कर रहा है, लेकिन अचानक तीसरा चरित्र बात काट दे, मतलब दो चरित्रों के बीच,
कटाक्ष करने वाला तीसरा
दो चरित्रों के बीच बात काट कर तीसरा चरित्र सामने आ जाए, आ जाए तो इससे प्रभाव कई गुना बढ़ जाता है, प्रभाव कई गुना बढ़ जाता है। क्या हो जाता है?
स्वभाव कई बार
प्रभाव कई गुना बढ़ जाता है। दो आदमी बात करे, चुप रहो, उसमें प्रभाव बहुत तेजी से बढ़ता है। ठीक है, और इससे क्या होता है, गति और कसाव दोनों में वृद्धि होती है। मतलब रचना की जो गति है और जो उसका कसाव है, इसलिए मैं बोलता हूं कि आंसर कसा हुआ है पूरा। गति और कसाव दोनों में वृद्धि हो जाती है। और जब दोनों में वृद्धि हो जाती है तो आप देखेंगे कि रचना अपने आप में अद्भुत बन जाती है। लेकिन ये सब करने के लिए किसी मजबूत लेखक का होना जरूरी है। अगर ये सब करने के लिए लेखक उतरा और कहीं वो जिसको उतार रहा है बीच में कि तुम रोको, और कहीं वही आगे बढ़ गया कि मैं रुकूंगा ही नहीं, मैं आगे ही बढ़ूंगा, तो मुख्य पात्र या जो मुख्य कहानी है वही टूटने लगेगी। तो इसके लिए रचनाकार का सामर्थ्यशाली, शक्तिशाली होना जरूरी है, है ना। तो इस बात को भी समझना है। इसके अलावा संवाद में अगर आप देखें तो अच्छी संवाद योजना का एक ये भी उसके लक्षण में आप जोड़ सकते हैं कि वह कहानी को आगे बढ़ाने वाली होनी चाहिए। ठीक है, अच्छी गति होनी चाहिए। संवादों के बीच में कोई ऐसा प्रसंग छेड़ दिया जाए जो कहानी को अगले मोड़ पे ले जाए। मतलब अगर आगे लेके जाना है तो संवादों के बीच में, संवादों के बीच में, बीच में ऐसा प्रसंग जोड़ दिया जाए, जोड़ दिया जाए जो कथानक को आगे ले जाए, जो कथानक को आगे ले जाए या कहानी को अगले मोड़ पे प्रस्तुत करे, मतलब आगे अगले मोड़ तक लेके जाए। ठीक है, क्लियर? बहुत बढ़िया।
देश काल और वातावरण, देश काल और वातावरण। थक गए तो इसको कल बताएं।
ना ना बताओ।
देश काल और वातावरण।
सर लिख के आए आप
तो अच्छे उपन्यास या नाटकों में देश काल संबंधी सूचनाएं दी जाती हैं, ठीक है, किंतु ये सूचनाएं जो प्रत्यक्ष रूप से नहीं दी जाती, अप्रत्यक्ष रूप से दी जाती, सीधे नहीं बताया जाएगा कि ये कब लिखी गई है, अप्रत्यक्ष रूप से इसमें जानकारी दी जाती है। जैसे प्रेमचंद का जो गोदान है वो 1936 में लिखा गया, उस हर व्यक्ति जानता है, लेकिन उन्होंने ये नहीं बताया कि हमने इस समय लिखा और ये किया, उसमें बहुत डेट नहीं आई है कहीं, ठीक है।
समय काल को निश्चित नहीं।
तो इससे क्या होता है, अगर आपने उस रचना में बहुत ज्यादा जो तिथियों का प्रयोग किया तो वो रचना बंध जाती है। क्या हो जाती है? बंध जाती है, उसमें आगे बढ़ने की क्षमता नहीं होती है।
ये सर ये वातावरण के अंतर्गत आएगा समय के अंतर्गत।
इसी में ही आएगा, इस, इसी में ही आएगा। इसीलिए समर्थ रचनाकार जो होता है, जो मजबूत रचनाकार होता है, वो देश काल की निश्चित सूचनाएं देने से बचता है। मतलब देश काल की निश्चित सूचनाएं वो नहीं देगा। देश काल की
निश्चित
निश्चित सूचनाएं, सूचनाएं देने से बचता है। जो भी बात कहेगा वो अप्रत्यक्ष रूप से कहेगा,
इनडायरेक्ट
अप्रत्यक्ष रूप से बात कही जाएगी, अप्रत्यक्ष रूप से बात कही जाएगी, ठीक है।
घुमा फिरा के
मतलब कोई बात ऐसा नहीं कहेगा, इनडायरेक्ट वे में कहेगा। क्यों? क्योंकि वो जब निश्चित कोई तिथि देगा तो वो रचना बंध जाएगी, अपने समय का अतिक्रमण नहीं कर पाएगी। इसलिए समर्थ रचनाकार कोई निश्चित तिथि या समय नहीं बताता है। ओके, इसके अलावा अगर आप देखें इसका जो मुख्य कारण क्या है कि वर्तमान में भी वो रचना प्रासंगिक बनी रहे। ऐसा वो क्यों करता है? क्योंकि वर्तमान में भी उसकी प्रासंगिकता वर्तमान में भी गिकता बनी रहे, इसलिए उसकी सूचना नहीं देता। उस समय जो किसानों की स्थिति थी, आज भी अगर हम देखें तो किसानों की जो परेशानी है वो इसी तरह की आपको दिखाई देती है, ठीक है। और इसके अलावा अगर आप देखें तो प्रेमचंद के यहां गोदान की एक जो सूचना नहीं दी गई है या जो तिथि या वर्ष का भी नहीं वर्णन किया गया है, केवल यह बात बताई गई है कि लखनऊ शहर के आसपास की बात, ठीक है, लखनऊ शहर के आसपास की बात बताई गई है, किसी गांव या शहर का नाम भी नहीं दिया गया है, ठीक है। इसलिए गोदान जो उपन्यास है वो अपने समय को बहुत आगे लेकर जाता है। आज भी अगर आप देखें तो अपने समय काल परिस्थितियों से आगे निकलता है, वो अतिक्रमण कर जाता है और अतिक्रमण इस स्तर पे करता है कि उसे महाकाव्य का दर्जा मिलने लगता है कि वो महाकाव्यात्मक उपन्यास है। क्यों? क्योंकि उसमें किसी भी समय, किसी भी तिथि, किसी भी अन्य चीज, गांव, शहर का नाम नहीं दिया गया। लेकिन उसके बाद भी अगर हम देखें तो पूरे अवध को आपके सामने ऐसा प्रस्तुत किया गया है कि लग रहा है पूरा अवध ही आपके सामने अपना वर्णन दे रहा हो, इस तरीके से प्रस्तुत किया गया है। तो आप देखेंगे कि इन सब कारणों से प्रेमचंद का गोदान एक महाकाव्यात्मक श्रेणी में पहुंच जाता है, ठीक है। और वातावरण का मतलब सिर्फ यह नहीं है कि वहां पर जो, जो प्राकृतिक वातावरण की चर्चा की जा रही है, वातावरण का मतलब होता है सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक वातावरण भी। कैसा वातावरण का मतलब क्या क्या होता है? सामाजिक, सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक और जो प्राकृतिक वातावरण भी यहां पर जोड़ लो, इसमें सब चीज आते हैं। वातावरण का केवल मतलब यह नहीं होता कि नेचुरल, सभी तरीके के वातावरण को शामिल किया जाता है। जैसे जब महाभोज को पढ़ोगे तो वहां राजनीतिक वातावरण, जो राजनीति का माहौल है, उसको प्रस्तुत किया गया।
तो यहां इस बात को समझना पड़ेगा, जब आप मैला आंचल पढ़ोगे तो वहां पर प्राकृतिक वातावरण भी आपको दिखाई देगा, वहां की जो प्रकृति है, वहां पर किस तरह से जो नदी बहती है, उसका सबका वर्णन है। तो यहां आप देखेंगे कि कथानक की जो गति है या उसको आगे बढ़ाने के लिए इन सभी का प्रयोग किया जाता है।
महाभोज किसका आएगा?
मन्नू भंडारी, मन्नू भंडारी। इसीलिए आप देखेंगे कि पाठक स्वयं उस वातावरण के भीतर अपने आप को महसूस करता है। जैसे महाभोज में आप देखोगे तुम्हें लगेगा कि तुम गांव में चले गए हो बिहार के, लगेगा उस गांव में ही बैठे हो आम के पेड़ के नीचे और गाना गा रहे हो। ये क्या है? वातावरण प्रधान है। तो इस तरीके का आपको जो वर्णन, तो ये अभी जितनी भी हमने चर्चा किया, चाहे वो कहानी हो, चाहे वो उपन्यास हो, चाहे वो नाटक हो, और एक तत्व और क्या बढ़ जाएगा नाटकों में, अभिनेता। अभिनेता का मतलब क्या होता है कि जिसका अभिनय किया जा सके,
वो अपना करता।
अभिनेता हो जिसमें।
प्रदर्शित करता है।
आमतौर में नाटकों में सबसे ज्यादा अभिनेता का तत्व होता है, इसलिए नाटक में सात तत्व होते हैं। अगर तुमसे पूछा जाए नाटक के तत्वों के आधार पर स्कंदगुप्त का चित्रण करें या उस पर टिप्पणी करें, तो यही जितने आपने अभी एंगल्स लिखे इन्हीं आधार पर लिखना पड़ेगा। क्या समझ गए? कोई भी प्रश्न अब इसके बाहर नहीं है। इसीलिए हमने उस समय जब आपको कहानी बताई थी तो इतना स्पष्ट नहीं बताया था, क्योंकि हमको आगे बताना था। तो अब हमने इसको बताया, अब इसी आधार पे कहानियां भी, उपन्यास भी, नाटक भी, सब आगे बढ़ेंगे। तो आज की क्लास में सारी बातें आपको क्लियर हो गई, ठीक है? चलो आज के लिए इतना ही, थैंक यू।